हेलो दोस्तों, मेरे चैनल में आप लोगों को बहुत बहुत स्वागत है और आज मैं बनाऊंगी Kathal ki sabji. तो कैसे बना रही हूँ आप लोगों को मैं दिखाऊंगी, पूरा काटने का प्रोसेस भी कैसा होता है वो भी मैं दिखाऊंगी। चलिए फिर लास्ट तक देखते रहना आप लोग। तो मैं पहले हाथों में ऑयल लगा रही हूँ, ठीक है। ऑयल लगा के उसके बाद इसको काट काट लूँगी और चक्कू में भी लगा ली तो थोड़ा सा ऑयल, तभी इसको काट देती हूँ। वाह, ये तो बहुत ही अच्छा है। इसको मैं पेपर से पोंछ दे रही हूँ इसे, और थोड़ा सा कर लेती हूँ इसको। तो इसका जो छिलका है इधर से मैं निकालूंगी ऐसे। और ये जो है ये ज़्यादा इधर तक नहीं निकालना है, इधर तक ही निकालना है ताकि नीचे का जो हिस्सा है निकल ना जाए ऐसे, ठीक है। तो हम अभी इसको काट लूँगी ऐसे, देखिए बड़ा बड़ा पीसेस करके काट लूँगी। आप जितना बड़ा छोटा कर सकते हो कर लेना। इससे ऐसे करके मैं पूरा काट लूँगी।
तो मैंने पूरा काट लिया और हाथों में लग गए चिपचिपी पदार्थ जो फेविकोल जैसा होता है, तो उसको मैं ऑयल से ऐसे खींच खींच के उठा लूँगी। ऑयल लगाने से ये उठ जाता है। ये देखिए अच्छे से उठ रही है। और मैं चक्कू से भी इसको जल्दी जल्दी निकाल रही हूँ ताकि समय हमारा बर्बाद ना हो, जल्दी से बना पाऊँ कटहल की सब्ज़ी। और अभी मैं काट लूँगी एक आलू। आलू को भी ऐसे पीस पीस कर रही हूँ। हम मटन जैसे बनाएंगे तो ऐसे आलू काट करने से अच्छा लगता है खाने में। तो अच्छे से मैंने वॉश भी कर लिया कटहल और आलू को। अभी इसको हम फ्राई कर लेंगे। मैंने कढ़ाई भी गरम कर लिया था, उसके बाद मैं डाल रही हूँ ऑयल। ऑयल डालने के बाद कटहल को अच्छे से फ्राई कर लूँगी। तो थोड़ा थोड़ा करके मैं फ्राई कर रही हूँ क्योंकि ज़्यादा डालने से फिर अच्छे से फ्राई नहीं होता है इसलिए। तो इसमें अभी मैं डाल रही हूँ नमक। नमक डालने के बाद अच्छे से मिक्स कर दूँगी। तो मीडियम फ्लेम में मैं फ्राई कर रही हूँ। अभी डाल रही हूँ मैं हल्दी। हल्दी पाउडर डालने के बाद अच्छे से मिक्स कर दूँगी और गोल्डन ब्राउन होने के बाद इसको अच्छे से निकाल लूँगी। ऐसे कटहल बनाने से बहुत ही टेस्टी लगते हैं। पहले फ्राई करना है, पहले बॉईल करने से इसका जो स्वाद है निकाल जाते हैं, इसलिए मैं फ्राई कर रही हूँ। तो गोल्डन ब्राउन हो गई है, मैं इसको निकाल दिया। और उसी कढ़ाई में डाल रही हूँ मैं ऑयल। इसमें डाल रही हूँ अभी मैं पाँच फोरन और दो बड़ा इलायच। अभी डाल रही हूँ हींग थोड़ा सा। उसके बाद डाल रही हूँ मैं मुट्ठी भर के प्याज। प्याज डाल ज़्यादा डालने से अच्छा लगता है खाने में। अभी डाल रही हूँ मैं मिर्ची।
तो इसको हमने अच्छे से गोल्डन ब्राउन करके फ्राई कर लिया। इसमें डालूँ मैं नमक। नमक डालने से जल्दी जल्दी प्याज सॉफ्ट हो जाएगी इसलिए। और टमाटर भी मैंने एक डाल दिया। और डाल रही मैं हल्दी पाउडर, इसको भी अच्छे से मिक्स कर दूँगी। तो प्याज हमारा अच्छे से भून गई है। अभी मैं डाल रही हूँ अदरक लहसुन का पेस्ट। इसमें मैंने साबुत गरम मसाला भी ऐड कर दिया था। इसको अच्छे से भून लेना है दस मिनट तक। जितना हम मसालों को पकाएंगे उतना अच्छा लगता है। तो अभी मैं डाल रही हूँ जीरा पाउडर, मिर्ची पाउडर और धनिया पाउडर। इसको भी अच्छे से मिक्स कर दूँगी। मिक्स करने के बाद इससे अच्छे से ऑयल निकलने लगी, ये देखिए। और उसके बाद मैं डाल रही हूँ आलू। आलू हमारा कच्चा है थोड़ा सा, इसलिए मसाला के साथ पकाऊंगी अच्छे से ताकि जल्दी सॉफ्ट हो जाए। और थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसको अच्छे से भून लूँगी। ये देखिए कितना सुंदर से ऑयल निकल गई है हमारा मसाले से। अभी मैं डाल रही हूँ कटहल। कटहल को भी अच्छे से मिक्स कर दूँगी मसाले के साथ और पाँच मिनट तक ऐसे पका लूँगी। मसाले के साथ कटहल अच्छे से मैंने मिक्स कर दिया। और थोड़ा सा डाल रही हूँ चीनी। चीनी डालने से अच्छा लगता है फ्लेवर, तो अच्छे से मिक्स कर रही हूँ। अभी डाल रही हूँ मैं पानी। पानी आप आप जितना ग्रेवी खाना चाहते हो उसी उसी के हिसाब से आप पानी डालिए। तो कटहल भी हमारा अच्छे से पकना चाहिए, इसी के हिसाब से मैं पानी डाल रही हूँ। ये देखिए मैंने पानी डाल के दस मिनट तक अच्छे से उबाल लूँगी ताकि कटहल और आलू हमारा सॉफ्ट हो जाए। और हमारा देखो ग्रेवी बन के तैयार हो गई Kathal ki sabji, इतना प्यारा कलर आ गई है। अभी मैं डाल रही हूँ गरम मसाला और बहुत ही टेस्टी लगती है Kathal ki sabji. आप ज़रूर ट्राई कीजिए मेरे मेरे तरीके से। अगर नहीं खाइए तो इसे चिकन मटन भी फेल हो जाते हैं ये सब्जी से। तो एक बार आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिए। ये देख कितना डिलीशियस लग रहा है और खाने में तो बहुत ही टेस्टी लगती है। आप मेहमान को मटन चिकन मत दीजिए, ये बना के दीजिए, आपका तारीफ़ ही करने लग जाएगी, इतना टेस्टी लगता है ये। और मेरी वीडियो कैसी लगे प्लीज़ कमेंट करना और देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।